हेलो एवरीवन, तो फ्रेंड्स आज हम सभी इस वीडियो में देखने वाले हैं SSC STENOGRAPHER 2019 के लिए आंसर की आने के बाद और फिर नॉर्मलाइजेशन होने के बाद Expected Cut Off क्या रहने वाला है। फ्रेंड्स अगर आपका आंसर की के हिसाब से अगर 115 मार्क्स भी आते हैं तो आपका सिलेक्शन पक्का होने वाला है। और क्या और कैसे होने वाले हैं इसको पता करने के लिए आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम सभी यहाँ पे देखने वाले हैं हार्डेस्ट शिफ्ट और ईजीएस्ट शिफ्ट। जैसा कि आपको स-, आप सभी को पता है कि आपका एग्जामिनेशन 22 से 24 दिसंबर तक टोटल सिक्स, सिक्स शिफ्ट्स में हुए हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास लगभग 1000 स्टूडेंट्स का सैंपल मेरे पास अवेलेबल है, जो कि आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि तेरह तेईस दिसंबर शिफ्ट 1 का जो शिफ्ट था वो सबसे आपका हार्डेस्ट शिफ्ट था और 22 दिसंबर शिफ्ट 2 जो था आपका सबसे ईजीएस्ट शिफ्ट रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे जितने भी मेरे पास सैंपल मौजूद है उस हिसाब से यहाँ सब्जेक्ट वाइज अलग-अलग सब्जेक्ट वाइज आप एवरेज स्कोर भी देख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे 23 दिसंबर शिफ्ट 1 का एवरेज स्कोर निकल के आता है 120.51, उसी हिसाब से 24 दिसंबर शिफ्ट 2 का 123.24, 24 दिसंबर शिफ्ट 1 का मार्क्स एवरेज निकल के आता है 125.47, 22 दिसंबर शिफ्ट 1 का मार्क्स एवरेज निकल के आता है 127.59 और 23 दिसंबर शिफ्ट 2 का मार्क्स एवरेज निकल के आता है 129.34 और 22 दिसंबर शिफ्ट 2 का एवरेज मार्क्स निकल के आता है 134.85। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अप्रोक्स, अ, 14 मार्क्स का यहाँ पे गैप है। तो आप समझ सकते हैं कि नॉर्मलाइज इसमें काफ़ी अच्छा होने वाले हैं। अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखते हैं सब्जेक्ट वाइज आपके कौन-कौन से शिफ्ट हार्डेस्ट रहा है और सब्जेक्ट वाइज कौन-कौन सा शिफ्ट आपके लिए ईजीएस्ट रहा है। तो रीजनिंग के फ्रेंड्स अगर यहाँ पे बात करी जाए तो 24 दिसंबर शिफ्ट 2 का जो रीजनिंग था वो सबसे हार्डेस्ट हार्ड शिफ्ट था और सबसे इजी रीजनिंग के लिए रहा है फ्रेंड्स 22 दिसंबर शिफ्ट 2 का। उसके आगे अगर जीके का दिए देखा जाए फ्रेंड्स तो जीके के लिए सबसे हार्ड शिफ्ट रहा है 23 दिसंबर शिफ्ट 1, ठीक है, और सबसे ईजी शिफ्ट रहा है फ्रेंड्स 24 दिसंबर शिफ्ट 1 का जीके, ठीक है। और इंग्लिश का बात करी जाए तो फ्रेंड्स इंग्लिश सबसे हार्ड आया है 23 दिसंबर शिफ्ट 1 को ही, ठीक है, और सबसे इजी इंग्लिश आया है फ्रेंड्स 22 दिसंबर शिफ्ट 2 का। आप यहाँ पे एवरेज मार्क्स देख करके आप पता लगा सकते हैं, ठीक है। तो ओवरऑल आपको सब्जेक्ट वाइज ही पता चल गया कि कौन सा शिफ्ट इजी था और कौन सा शिफ्ट हार्ड था, ठीक है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स 2019 का Expected Cut Off जानने से पहले आपको प्रीवियस ईयर कट ऑफ जान लेना चाहिए, मतलब कि 2018 में। तो यहाँ पे मेरे पास एक ओल्ड डाटा अवेलेबल है, I think clear नहीं दिख रहा होगा, मैं आपको बता देता हूँ कि 2018 में ग्रेड सी के लिए यू आर के लिए अनरिवाइड अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए गया था कट ऑफ 138 और ओबीसी के लिए गया था 133, ठीक है। और बाकी यहाँ पे अदर अदर कैटेगरी का आप देख सकते हैं। और ग्रेड, अ, डी का अगर बात करी जाए तो एक 134 गया था और ओबीसी के लिए 130 मार्क्स, ठीक है फ्रेंड्स। अब फ्रेंड्स यहाँ पे जान लेते हैं आपका Expected Cut Off क्या रहने वाला है SSC STENOGRAPHER 2019 के लिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे ग्रेड सी का मैंने कट ऑफ दिया, ग्रेड डी का इसके आगे है। तो ग्रेड सी के लिए आपको Expected Cut Off रहने वाले हैं अनरिजर्व के लिए 134 मार्क्स, ओबीसी के लिए 138 मार्क्स, एससी के लिए वन, 119, एसटी के लिए 105, ओएच के लिए 90, वीएच के लिए 88, अदर्स के लिए 40। चूँकि इसमें मैंने मिस कर दिया था ईडब्ल्यूएस का, तो बाद में मैंने ऐड कर दिया। तो ग्रेड सी के लिए ईडब्ल्यूएस का आपका Expected Cut Off रहने वाले हैं 135 मार्क्स, ठीक है। तो यहाँ पे आपको लग रहा होगा फ्रेंड्स कि कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई गया था, ऐसा कुछ नहीं है फ्रेंड्स। आपका जो मार्क्स जो है यहाँ पे नॉर्मलाइज होंगे। अगर आपका अप्रोक्स 135 मार्क्स आते हैं, इसमें से अगर हार्डेस्ट शिफ्ट में है तो आपको कम से कम 20 से 30 मार्क्स आपको ग्रो होने वाले हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, आपको टायर 2 का प्रिपरेशन, स्किल टेस्ट का प्रिपरेशन आपको आगे बढ़ानी चाहिए, ठीक है। और कट ऑफ इंक्रीज होने का और भी बहुत सारे रीज़न है, जैसा कि इस बार का जो एसएससी का एग्ज़ाम हुआ है बाकी पिछले ईयर्स के मुकाबले बहुत ज़्यादा ईजी एग्ज़ाम हुआ है, ठीक है। और इसके अलावा कितना वैकेंसीज रहते हैं, पिछले साल तो लगभग 1500 वैकेंसीज थे और इस बार कितना वैकेंसी रहते, वैकेंसीज रहते हैं अब एसएससी ने तो अपडेट नहीं किया, उस हिसाब से भी आपका कट ऑफ डिपेंड करने वाला है। मैंने अब ओवरऑल Expected Cut Off मैंने यहाँ पे दिया हुआ है। अब आगे यहाँ पे ग्रेड डी का Expected Cut Off फ्रेंड्स अगर आपको देखा जाए तो अनरिजर्व के लिए रहने वाला 136, ओबीसी के लिए रहने वाला 132, बाकी एससी के लिए 113, एसटी के लिए 97, बाकी यहाँ पे देख सकते हैं। और ईडब्ल्यूएस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ईडब्ल्यूएस के लिए मात्र ग्रेड डी का, अ, Expected Cut Off रहने वाला 128 मार्क्स, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये भी कोई ज़्यादा मार्क्स नहीं है आपको, अ, ठीक है ना। तो अगर आपका मार्क्स अगर 115 के अप्रोक्स में आता है या फिर अगर दूसरे अगर ओबीसी से बिलोंग करते हैं और 110 मार्क्स भी आते हैं आपको, तो आगे का प्रिपरेशन जारी रखने चाहिए। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एवरेज मार्क्स के हिसाब से यहाँ पे 14 मार्क्स का डिफरेंस है। तो जब नॉर्मलाइज का प्रोसेस होगा तो ये 14 मार्क्स का डिफरेंस नहीं रहेगा फ्रेंड्स, अप्रोक्स 35 मार्क्स का डिफरेंस रह जाएगा आपका नॉर्मलाइज होने के बाद, ठीक है। तो आपका प्रत्येक शिफ्ट में अप्रोक्स 15 से 17 मार्क्स तो नॉर्मल बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे, है कि नहीं। अगर आपका सबसे, अ, हार्डेस्ट शिफ्ट में अगर आपका एग्जाम पड़ा है तो आप चांस रखिएगा कि 30 मार्क्स तब तक का भी आपका इंक्रीज हो जाए या फिर इससे ज़्यादा मार्क्स भी आपको इंक्रीज होने के पूरे चांसेज हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये थी आपके SSC STENOGRAPHER 2019 के लिए Expected Cut Off. I hope आपको फ्रेंड्स ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल SSC Jobs चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू, जय हिंद।